विक्रम मालिट्यादी काहानी आरंगी आओ सुने हम सिखासन बक्तिसी बहुत बहुत समय पहले की बात है जब हमारे भारतवर्ष देश में राजा मारा जाओकर राजुआ करता था एक चीरिया अपने बच्चों के साथ एक राज्य से दूसरे राज्य में उड़कर जा रही थी उसे अपने परिवार के लिए एक ऐसे राज्य की तलाश थी जहां सुक और समृत्धी हो ताकि वो अपने बच्चों के साथ शान्ती पुर्वक जीवन बिता सके यूही एक राज्य से दूसरे राज्य में उड़कते हुए एक दिन अचानक पेक ऐसे राज्य में पहुँच गए जहां चारों और हर्याली ही हर्याली थी फूल जैसे बोदों पर मुस्कुरा रहे थे और ठंडी ठंडी हवा जैसे उन फूलों को छोला जोला रही थी सारा वातावरण फूलों की खुश्बू से महक रहा था मा, मा, मीज़े फूलों से कितनी अच्छी खुश्बू आ रही है हाँ, चलो चलो, मीज़े चलकर पता लगाते हैं कि ये सुन्दर राज्य कौन सा है चिलिया को लगा कि ये अनुकुल जगा है इसलिए वो अपने बच्चों के साथ एक घने पेड़ की तहनी पर उतर गई वहाँ पहले से ही एक चिलिया अपने परिवार के साथ रह रही थी चिरया बहें, ये खुबसूरत राज्य कौन सा है? बहेंगे राजह उजएन कौन है इस उजएन राज्य का राजा? इस खुशाल राज्य के राजा है राजा भोज क्या राजा भोज, अच्छे राजा है क्या मैं और मेरा परिवार यहां सुरक्षित अपना जीवन बिता सकते हैं? चिरया बेहन तुम निश्चित होकर यहां अपने परिवार के साथ रह सकती हो हमारे राजा पोच बहुत ही दयालू और न्याई प्रिय है यहां ना तो चूरी होती है और ना ही तकेती इस राजे में सब मिल जुल कर रहते हैं धन्यवाद बेहन एक बात और बेहन क्या मैं भी इस पेर पर अपना घोसला बना सकती हूँ अवश्य बेहन जिस तरह इस महाल पेर ने मुझे और मेरे परिवार को आश्रे दिया है यह तुमारे परिवार को भी आश्रे शरूर देगा क्यों पेर भाया? चुरया बेहन मैं तो इतना विशार और छायादार बना ही हूँ लोगों को शरन देने के लिए मैं तो चाहता हूँ कि मेरी छाया और मेरे उपर लगने वाले फल का आनन पूरा संसार ले चुरया बेहन तुम्हारा और तुम्हारे बच्चों का स्वागत है दान्यवाद देग भाया और इस तरह उस चुरया ने भी अपना खोसला उसी पेर पर बना लिया और खुशी खुशी वहां अपने नन्य मुन्यों के साथ फेरने लगी वही से कुछ दूरी पर एक गाव था ये कुम्हार बड़े ही महनती थे और दिन रात मित्ती के सुन्दर घड़े बनाते थे इन घड़ों की मांग पूरे राजय में बहुत थी इसलिए ये कुम्हार धनवान और खुशाल थे यही पर एक कुम्हार था प्रिजभान प्रिजभान का सोला वर्ष का एक लड़का था चंद्रभान वो रोज सुबा अपके भीड बक्रिया चराने ले जाया करता था जुए अरा अराम जगा आम सब्सक्राइब आपकंप जेते वेड़े अरे मेरी तुम्हों जाय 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 आई वो भेड बक्रियों को चर्णे छोड़कर खुद इसी छायादार पेड के नीचे इस टीले पर सो जाया करता था और जब सुबह से शाम हो जाती तो वो उपता था और अपने भेड बक्रियों को पुकार कर इक्खर्टा कर लेता था सलाश्याम हो गए अजयाँ अरर अरर अजयाँ अभयकर मेर अजयाँ अजयाँ अपता कालगा अजयाँ मैं याद करें आव में चेंपा चेमेले अरे कहां चली गई आजो चलो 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 अब सेब चलो चलो उसकी आवाज सुनकर सारी की सारी भेल बक्रियां उसके पास जादू की तरह खिची चली आती थी 16, 17, 18, 19 और 20 उनको गिनता था और फिर अपने घर के और निकल पड़ता था बाकी चारवाहों ने जब उसकी ये हरकत देखी तो उन्हें लगा कि चंद्रभान के पास अवश्य ही कोई जादूई शक्ती है जिसके कारण वो अपनी भेल बक्रियों को इस तरह अपने काबों में रखता है बाकी गड़रिये चंद्रभान से ज़ने लगे और उसे आलसी और नकारा पुकारने लगे परन्तो चंद्रभान को इन सब बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता था वो हर दिन की भाती अपने भेल बक्रियों के साथ आता और उन्हें चंद्रभान को इन सब बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता था और फिर एक शाम की बात है जब चंद्रवान सोकर उठा तो उसे अपने अंदर एक अचीब सी शक्ति का एहसास हुआ वो बाकी गजर्यों को जोर-जोर से आवाज देकर पुकारने लगा अबे कोई है यहाँ कहा जाका मर्द तुम दापते सब यहाँ मेरे पास आओ मैं चंद्रवान तुम्हें बुला रहा हूँ क्या तुम लोगों को सुनाय नहीं दे रहा अरे यह तो चंद्रवान की आवाज लग रही है हाँ वही तो है परन्तु यह इस तरह से हम सभी को क्यों बुला रहा है अरे चलो चलो चलके देखते हैं ना कि आओ यहां मेरे सामने आकर करे रहा हूँ क्या बात है क्यों चिला रहा है इस जट से बात करो क्या तुम सब बूल गए कि तुम सब किससे बात कर रहे हो मैं हूँ चंद्रवान इस राजी के राजा हो और इस राजी का राजा लगता है तुम भूल गए किस राजी के राजा है राजा भोज यह वो अब वो राजा भोज वो ते दम नलायक राजा उसे तुम नेक करना भी नहीं आता है मैं तुम सबको आदेश देता हूं जाओ और ऐसी बेकूब राजा को बंदी बनाकर मेरे सामने पेश करो अरे यह तो गया काम से अगर सही निकुवाने इसकी बात सुन ले तो इ कि अरे कहां चलेगे सब यह सब बी कायर है काया कि मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा मैं एक एक को दण दूंगा एक को यह मुझे क्या हो गया था मेरे साथ ही ठीक क्या रहे थे कहीं मैं सच्मुच का पागल तो नहीं हो गया हूं मा मा क्या चंद्रवान सच्मुच पागल हो गया है जो इतने अच्छे राजा को भला बुरा कह रहा है पता नहीं बेटा, यह तो समय ही बताएगा कि वो ऐसा क्यों बोल रहा है चंद्रफान जब अपने गाउं पहुचा तो सब उसे अजीब नजरों से घूर रहे थे जैसे उसने बहुत बड़ा पाप कर दिया हो चंद्रफान के इस व्यवार के बारे में सारे गाउं को पता चल गया था और इससे सबसे खुश था चतूरी जो चंद्रफान के पिता का शत्रू था और हमेशा मौके की तलाश में रहता था ताकि वो चंद्रफान और उसके परिवार से बतला ले सके चतूरी ने फैसला किया कि अगले दिन वो चंद्रभान को छिप कर देखेगा ठीक कहरो भाईया आज अगर चंद्रभान नहीं होता तो मुझे मेरा घोड़ा नहीं मिलता हाँ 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 क्या न्याई किया है हाँ हाँ सेही न्याई किया है चंद्रभान ने आशे हम सभी चंद्रभान के पास आएंगे न्याई करवाने के लिए हैं चंद्रभान तो एक मामूली गडरिया है वो इतने सुल्जिय तरीके से न्याई कैसे कर सकता है सारा गाउं तोसे राजा भोज से भी अधिक बुद्धिमान मानने लगा है कहीं कुछ गडबड है और इसी जलन के चलते चतूरी ने चंद्रभान के खिलाफ शेहर के प्रमुख सिपाही से शिकायत कर दी वो प्रमुख गुस्से से आफ बबुला हो गया जाओ और उस गड़रिये की एक एक चाल की मुझे सूझ ना दो अब कोई भी उसके पास न्याय के लिए दुबारा आया तो उन लोगों को पकड़ कर महराज के दरबार में पेश दिया जाए महराज भूझके होते हुए कोई गड़रिया न्याय नहीं कर सकता जाओ एक रोज की बात है राजा भूझके दरबार में एक प्राम्मन न्याय माँने पहुचा महराज हो ले जुट बोल रहे है मने से कोईप्र का नढ दिया है शांत, शांत हो जाओ तुम लोग, यह हमारा दर्बार है, कोई बसार नहीं, अब पूरी बात बताओ आयह, माराज, मैं एक सब्राम बढ़ जी, ब्यापर करको अपनी और अपनी पत्नी को पेट बरताजी, एक तीदर ब्यापर करनी को दूत्रे राज में के आताजी मेरे पास कुछ बाव मुल्ली बाव मुल्ली पुली तो हो जी केमती जे केमती केमती रातना जी चिज़का माई ने अपना मित्र को रगनी को दिया जी माई उसको बोला लोट कर ले जाएंगे जी और फिर लोट माई पिर लोट तो लोट नहीं पर लीने को गया दा जी पर यह मुझे देने को मन गरता जी अईयो महाराज देवा देवा ये ये जे बाव मूली जी केमती जी रत्न जी मेरे जीवन के पोज जी पोज जी महाराज यह सच बोल रहा है पर अधूरा सच बोल रहा है मतलब चाने से पहले इसने मुझे तीन रत रखने के लिए दे दिये थे जब यह कहीं महीने बाद ना आया तो मैं उन रतनों को इसकी बीबी को अबस कर रहा है अधाया यह इसने मेरी को कोई रतन नहीं लटाई महाराज जो तुम्हार इस बात को साबित कर सके महाराज मैं इने अपने साथ लाया हूं यह मेरे गाहों के मुख्या और यह पुजारी मेरे गाहों के मंदर के पढ़ना महाराज महराज मैंने तिनो रतन इस प्रामरी की पत्नी को लटाये थे इन दोनों के सामने ही बताओ क्या यह यह आद मुश्त्ति बोल रहा है जी हां महराज, इसने हम दोनों के सामने इस महिला को तीनों रतन लटाये थे, क्यों पंडेत एक्तम सोला आने सच महाराज एक प्राम्वन होकर जूट बोलना तुम्हें शोबा नहीं देता तुम भरी सवा में अपने इस मित्र से एक शमा मांगाओ और हर जाने के रूप में दस सोने के सिक्षे इसे दो महाराज दया करो जी महाराज दया करो मैं मेरी पत्नी सज बूल रहे जी सज बूल रहे पर आप जी चमक करे तो एक विनती करने को चाहती जी आग्या है वही नियाई के लिए एक बार एक बार चंद्रबान की पस जाना चाहती जी मैं जाना चाहती काउन है ये चंद्रबान जो मुझ से राजा भौच से भी कुशन नाय कर सकता है महाराज वह एक मामुली से गड़िरीया हैगा और बच्चों की जो खेल खेलता रव है उसकी तुलना आप से कोई जुटा ही कर सके आप इस ब्राह्मेर की बात तों में मत आये महाराज चंद्रबान वेड़ पकरी चराती मैं मानती जी मैं मानती पर नियाय करने के लिए वो समुच समुचे बोलेत जी पूरा राज पूरा राज में प्रसेद जी प्रसेद वो अनजाने पे पे कभी गलत निया नहीं कर सकता जी कभी नहीं कर सकता जी ठीक है ठीक है हम भी देखते हैं वो क्या नियाय करता है देव महराज धनवाद बोलती जी माई माई चरल पकड़के बोलती जी माई मेरी धनम पत्नी दोनों पकड़के बोलती जी बहुत धन्यवाद जी बहुत धन्यवाद महराज मां आज इतनी लोग यहां क्या कर रहे हैं यहां चंद्रबान आज कोई बहुत बड़ी समस्या का न्याय करने वाला है हाओ हाओ दिखते हैं यह पता लगाना सच मुझ कड़ी ना कि कौन सत्ती बोल रहा है और कौन जूट मक्ष्या जी कौने में आप यह बताईए जो रत्न ब्रह्मन के पत्नी को लोटाई थे वे कौन से रंके थे और कितने बड़े थे हाँ तीनो रत्न नीवी रंके थे और वे निम्बू जितने बड़े थे हम ठीक है निकल ये पंड़े जी आप भी कोने में इस ब्रह्मन की पत्नी को जो रत्न रुटाई गए थे उनका रंग क्यादा अब रंगे वाँ लाल रंके थे और कितने बड़े थे कितने बड़े थे यही कोई चने के दाने जितने ठीक है आप जाएए अब बहुत ही जल दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा मैंने पता लगा लिया कि जुट कोन बोल रहा है ब्राह्मन और उनकी पत्नी जुट नहीं बोल रहे है जुट तुम बोल रहे हो नहीं मैं सच बोल रहा हूँ रामस हां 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 हम क्यों जुट बोलेंगे राम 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 जुट अर मैं अरे भाईये मैं तो भगवान का पुजारी हूँ मुझसे ज्यादा शरीफ तो आपको पूरे गाउं में ठूंडने पर भी नहीं मिलेगा भला मैं जुट बोलूँगा क्यों भाईयो मैं जुट बोल सकता हूं क्या है पंडित पंडित शुद्ध घी में नहाया हुआ पंडित अब अब पंडित नहीं पोंगा पंडित अदू मुख्या गाउं के मुख्या होकर छूट बोले यह असर पड़ेगा पूरे गाउं पर अपने गाउं के बच्चों को क्या यही शुच्छा दे रहे हूं कि अपने ही गाउं वालों को छलसल लूट लो शिर्फ चैन सोने के स अब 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 आधा अगर इनसे जूट बुलवाना था तो कम से कम इन दोनों को उस रत्न के रंग और वे कितने बड़े थे यह तो बता दिया होता का कि दोनों एक जूट बोल पाते मुख्या है मुख्या कहता है कि रत्न निली रंके थे ओ नीबू ओ नीबू जितने बड़े थे यह पंडित पंडित नहीं पूंगा पंडित है जो यह कहता है कि रत्न लाल रंके थे ओ चने जितने बड़े थे अगर तुने रत्म इन दोनों के सामने दिये थे तो इन्हें याद क्यों नहीं कि ये रत्म किसे रंके थे और कितने बड़े थे तुम्हारी चोड़ी अब आप पकड़ी गाई अरे ऐसा भी हो सकता था मेरे मन में ये बात क्यों नहीं आई अपसावस अंचाने में मैंने उस ब्राह्मन के साथ अन्याय किया है इन रत्मों को देखकर मेरे मन में लालच आ रही है अब मैं इस ब्राह्मन के तीनों रत्मों को लोटा रहा हूं शमा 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 सिर्फ इतना ही नहीं उरे गाउं के सामने तुम तीनों को एक दूसरे का कान पकड़कर सो उठा बैटित लगानी पड़ेगी राम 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 साव बार गलत सुना दोसो तू मत बहुत और जब मान हानी तुमने इजद्दार लोगों की है उसके लिए तुम तीनों को सो सोने के सिट्ट्य देने होंगे अईयो क्या न्याए जी है अच्छा करती जी अच्छा करती ना एक तो तेर चार पाच्छी जी आईयो क्या न्याए की है चांद्रवन की जैए चंद्रभंती जे चंद्रभंती जे राम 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 तुमने तो पूरे गाओं में मेरी इज़त का भालूता कर दिया है और क्या पता नहीं किस मन्हूस पल में हमने इसकी बात बानी थी अब कौन मुझे इस गाओं का मुख्या मानेगा मामा इस चंद्रभं ने तो बहुत सही न्याय किया है सच मुझ बेटा चंद्रभं कोई मामुली लड़का नहीं है बेटे मैंने तुम्हें न्याय करते देखा कून है अब बेटे, जिस राज के तुम नागरिक हो, उस राज का राजा मैं हो, मेरा नाम राजा भाउज है महाराज की जे हो, महाराज, छमा करें महाराज, मैं आपको एच्चान नहीं सका ऐसा नाय तो क्यवाल एक बुद्धिमान व्यक्ति ही कर सकता है, तुम बेड़ बकरी चराने वाले, तुम या न्याय कैसे कर लेते हो महाराज, मुझे स्यम नहीं पता, कि मैं ये सब ऐसे कर लेता हूं जब भी मैं इस टील बाद भाब बैड़ता हूं, मेरे अंडर अपने या भी ऐसी सकती आ जाती है, कि मैं कोई विन्याय कर लेता हूं आइसी क्या बात है इस टीले में? पता नहीं महाराज मा, मा, दिखो, दिखो, ये लोग इस तिली को खोद रहे हैं क्या कोई खजाना चेपा है यहां पता नहीं बेटा बस देखते जाओ महराज लगता है यहां पर कोई मजबूत चीज गड़ी हुई है ध्यान से बिना उस चीज को हानी पहुंचाए उसे बाहर निकालो महराज, महराज ये देखिए क्या निकला है इस तिले के नीचे से मा, मा, ये क्या है? सिंघासन, ये किसे बहुत ये शूर्वेर और बलशाली राजा का सिंघासन लगता है इस सिंघासन को अच्छे से साप करके हमारे तरबार में रखा जाए आज से हम इसी सिंघासन पर बैठेंगे ये सिंघासन जिसकी से भी राजा कर रहा होगा अब मैं इस पर बैठकर उसी राजा की तरह न्याय करूंगा